बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर हम इंटरैक्टिव प्लॉट्स की बात करेंगे। इसी वजह से ये वाला लेक्चर जो है वो बेसिकली बहुत ज़्यादा इंटरैक्टिव होने वाला है और आपको 10 डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स बना के दिखाऊंगा within two to three lines of code each plot के अंदर लगेंगे, ठीक है। So data visualization on speed इसका लेक्चर का नाम हम रख देते हैं, यूजिंग इंटरैक्टिव plotly की लाइब्रेरी। plotly क्या है, कैसे ये लाइब्रेरी यूज़ की जाती है, सब कुछ इसी लेक्चर के अंदर आप सीखेंगे, ठीक है। बड़ी गौर से देखिएगा, समझिएगा, then it will be easier for you to replicate this lecture. Screen में आपके सामने लेके आता हूँ and then it will be easier for you to understand further. यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहला काम यह है कि हमने आ, हमारे पास जो यहाँ पे 10 नंबर हमने स्क्रिप्ट बना लिया था, अब ये हमारे पास 11 नंबर स्क्रिप्ट होगा। इसको मैं बोलता हूँ 11 एंड इंटरैक्टिव प्लॉट्स। ये हम इस वजह से बना रहे हैं ताकि आपके पास जितने भी स्क्रिप्ट हैं वो सारे के सारे इजीली अवेलेबल हों। सबसे पहले हमें जो लाइब्रेरी चाहिए इस काम के लिए वो है plotly for interactive plots. Plotly library का नाम है plotly, ठीक है। जिन लोगों ने टेकन थ्री खेली है, they know Bruce Lee होता था, ठीक है, वो बड़ा इंटरेक्टिव होता था, छोटी छोटी चीज़ों मुक्के मार के और काम सेट कर देता था। मैंने वन इंच का मुक्का मार देता था, दो इंच से मुक्का मार देता था, समथिंग लाइक दैट। तो इसी तरीके से ये लाइब्रेरी है plotly. अगर आप गूगल पे जाके लिखेंगे plotly in R, तो ये Python में भी है बाय the way, लेकिन R के अंदर सेपरेट इसका डेमो वर्जन ओपन हो जाता है। ये टोटली ओपन सोर्स लाइब्रेरी है टू क्रिएट इंटरैक्टिव प्लॉट्स, और ये सारे प्लॉट्स के कोड्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। You can create any kind of plot and replicate these kind of plots inside R, ठीक है। आप फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, ये इसका कोड आ गया कि किस तरीके से ये लाइब्रेरी काम करती है, एंड ये इस तरीके से आपके प्लॉट्स बन जाते हैं। आप किसी भी एक पाई पे क्लिक कर सकते हैं, चेक अनचेक कर सकते हैं, these kind of interaction, and we are going to make these kind of plots. सबसे पहला काम है हमारा इंस्टॉल करना पैकेज को, इंस्टॉल डॉट पैकेजेस, और ऑफ कोर्स हम plotly को इंस्टॉल करेंगे समथिंग लाइक दिस। और अक्सर औकात आपके पास जब plotly आप इंस्टॉल कर रहे होते हैं, usually it doesn't work. Reason क्या होती है कि आपको अक्सर औकात डिफरेंट किस्म के अदर डिपेंडेंसीज चाहिए होती हैं, ठीक है। सो आपके पास जो वार्निंग्स आएंगी वहाँ पे आप देख सकेंगे, क्योंकि हमारे पास ये चल पड़ी है। लेट्स सी, लाइब्रेरी करके देखते हैं, और यहाँ पे चेक कीजिएगा आप, लाइब्रेरी में उसने बताया कि ये वाली loading required package G G plot two, keep up to date this, attaching package Plotly, और आपका जी जी प्लॉट टू भी इसके साथ चाहिए होता है। सो यूजुअली plotly ही उसको इंटरेक्टिवली uh, वहाँ पे ऐड कर देती है, you don't need to use G G plot two. लेकिन मैं क्या करता हूँ, हमेशा plotly के साथ जी जी प्लॉट टू को ज़रूर मैं लाइब्रेरी कर लेता हूँ, और उसका बेस्ट फ़ायदा ये है कि आप टाइडीवर्स को plotly के साथ करें ताकि आपके पास ट्रांसफॉर्मेशन वाले पैकेज भी आ जाएं और बाकी भी आ जाएं, ठीक है। सो ये दो पैकेजेस हमने कर लिए। अब अगला काम क्या है, मैं लोड करूंगा data, load the data. Of course मैं टाइटैनिक का data जानबूझ के दोबारा से लोड कर सकता हूँ, लेकिन we have another data set जिसका नाम है डायमंड्स, ठीक है। ये बिल्ट इन डेटा सेट है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ, सो यहाँ पे देखिएगा ये तिरपन हज़ार नौ सौ चालीस रोज हैं, which is really huge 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 data set.
बड़ा डेटा है, ठीक है। तो ये भी एक हो सकता है डायमंड्स का, लेकिन अगर मैं डीएफ करके ऑफ कोर्स अपने पास जो टाइटैनिक का डेटा है वो हम यहाँ पे लेके आए रीड एक्सेल करके, लेट्स सी, तो उसके लिए हमें यहाँ पे लाइब्रेरी करना है, library read Excel, read Excel, और जैसे हमने पिछली दफ़ा किया था यहाँ पे मैं लिखता हूँ Excel and then we have data, और यहाँ पे हमारे पास टाइटैनिक, ये वाला डेटा हम लेके आते हैं विच इज स्मॉलर डेटा, ठीक है, जस्ट टू शो यू दोनों डेटा के डिफरेंसेस क्या होते हैं, बट पहले हम करेंगे स्मॉल डेटा पे। सो, सबसे पहले जो हमारा काम होगा किसी भी डेटा सेट को देखना है हमने कि वो डेटा किस तरीके से हमारे पास है। ऑफ कोर्स आप व्यू करके देख सकते हैं और बाकी काम भी देख सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। तो these are some column names, और जब भी मैं प्लॉट बनाना स्टार्ट करता हूँ मैं यहाँ पे कॉल नेम्स लिख के एक कमांड रन करता हूँ जिससे मुझे पा-, मेरे पास क्या होता है, एंड ये देखें इस तरीके से ओरिजिनल नेम आ जाते हैं, मैं यहीं से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। So I don't need to worry about capital letter, small letter, something like that. So सबसे पहला प्लॉट है जनाब स्कैटर प्लॉट। स्कैटर प्लॉट बनाने के लिए आपको P L O T underscore ली लिखना पड़ेगा, प्लॉट ली, इस तरीके से। समझ रही बात की? वही काम है, सबसे पहले आपने डेटा देना है, एक्स पे आपने टिल्डा साइन यूज करना है, this is called tilde. This is used when you have to make a relationship of different variables to each other and you need to denominate कि ये x, y और z axis पे ये चीज़ें हैं, ठीक है। यानी कि इस डेटा के जो भी कॉलम्स आप डिफरेंट जगहों पे यूज करेंगे you have to write that name. Of course ये plotly, अ, ये गिटहब कोपायलट ने मुझे कोड दिया, इस वजह से इसके कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर का फर्क आ गया। I will just change those. आपने एक्स एक्सिस दिया, वाई एक्सिस दिया, ठीक है। मैं इन चीज़ों को रिमूव करता हूँ, ठीक है, एंड यहाँ पे कॉमा लगा के टाइप मैं कर देता हूँ स्कैटर, और मैं इस तरीके से इसको चलाने की कोशिश करता हूँ। जैसे मैंने इसको रन किया, यू विल सी कि आपके पास एक व्यूअर के अंदर एक प्लॉट ओपन हो गया, दिस वन। मैं इसके ऊपर जूम पे क्लिक कर देता हूँ एंड ये प्लॉट इस तरीके से आपके पास आ गया, ठीक है। And this is very interactive. ये आपके पास जूम का बटन है, आप यहाँ से जूम पे चले जाएं। वही चीज़ जो हमने जी वॉकर आर में भी देखी थी, आपको याद होगा, लेकिन now it's more plotly based. आप यहाँ पे फेयर देख सकते हैं, आप जूम इन कर सकते हैं, जूम आउट कर सकते हैं, ठीक है। This is how you can work. अगर आप चाहते हैं कि इसी प्लॉट के अंदर, इसी प्लॉट के अंदर फेयर के साथ आप कलर भी दें, something like this, colour is equal to, you can say, say for example मैं टिल्डा साइन यूज करता हूँ और यहाँ पे मैं कह देता हूँ कलर कर दो मेल फीमेल की बेस पे। हेयर यू गो, सिंपल। ये मेल जो है फीमेल जो है दोनों के डिफरेंट कलर्स हो गए, समझ रहे हैं। सेम डेटा है लेकिन मेल फीमेल सेपरेट हो गया। And this is how you can make a scatter plot, ठीक है। और टाइप आपने इसकी स्कैटर बोल दी है, इसके अलावा आप मोड भी इसका चेंज कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहां पे लिखता हूं mode is equal to यहाँ पे हम लिख देते हैं मार्कर्स। अब आप देख रहे होंगे कि इतनी को खास चेंज तो नहीं आई ना यहाँ पे, लेकिन आप ये मार्कर्स को चेंज कर सकते हैं, यानी कि ये जो आपके पास वैल्यूज आ रही हैं you can change those values as well, ठीक है। टूल टिप भी बोलते हैं, there are many other things जो आने वाले दिनों में देखेंगे। तो हमारे पास क्या हुआ, plotly आपने यूज किया, डी एफ यानी कि data दिया, एक्स एक्सिस दिया, वाई एक्सिस दिया, कलर दे दिया, टाइप आपने बता दी एंड मोड बता दिया। अगर आप मोड ना भी बताएं it's fine, this is an additional information. ये था स्कैटर प्लॉट, आसान है ना, एक लाइन में प्लॉट बन गया। अब अगर आपने इस प्लॉट को सेव करना है, व्यूवर में ही एक्सपोर्ट पे क्लिक करें, save as image, copy to clipboard या सेव एज वेब पेज भी कर सकते हैं। यानी कि यही फाइल एच टी एम एल के अंदर सेव होगी, आप किसी भी वेबसाइट पे भी चढ़ा सकते हैं। यही फाइल क्लिपबोर्ड में भी सेव हो जाएगी, कॉपी करके आप किसी भी पावर पॉइंट में पेस्ट कर सकते हैं। यही फाइल सेव एज इमेज भी हो जाएगी, समथिंग लाइक दिस, और आप यहाँ से उस प्लॉट को चेंज कर सकते हैं। यही नहीं, अभी और सुनिए, जूम पे क्लिक करके यहाँ से भी आप डाउनलोड एज पी एन जी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मुझे चाहिए इतना प्लॉट, मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, it will be saved something like this, ठीक है। So this is how you can create scatter plot. दूसरा हमारे पास है लाइन प्लॉट। लाइन प्लॉट भी उतना ही आसान है जितना हमारे पास पहला प्लॉट था। सिंपली हम वही करेंगे, plotly data x y fair दे दिया, कलर एक्स दे दिया, टाइप स्कैटर है, मॉड हमने लाइंस रख दिया। लेट्स सी, ऑफ कोर्स दगड़ मगड़ हो गया, it doesn't look nice, I know that. Reason क्या है, हमें सोच समझ के लाइन प्लॉट के अंदर अपने वेरिएबल्स रखने होते हैं, ठीक है, और वो वेरिएबल कोई भी हो सकते हैं। जैसे आपको मैंने स्कैटर का बताया, स्कैटर के बजाय आप लाइन प्लॉट भी बना सकते हैं। For example you want to see age based on the say for example some other thing, और मैं यहाँ पे वो चीज़ भी ऐड कर सकता हूँ। जैसे मैंने कलर की बेस पे लाइंस बता दी हैं एंड लाइन प्लॉट यहाँ पे आ गया। एंड यूजुअली लाइन प्लॉट आपका बनता है टाइम सीरीज के data में, पहले दिन क्या हुआ, दूसरे दिन क्या हुआ, तीसरे दिन क्या हुआ। और जैसे मैंने आपको पहले बताया था लाइन प्लॉट के साथ ये फिनोविज के अंदर ये लाइन प्लॉट है बेसिकली, ठीक है, ये लाइन प्लॉट है एंड हर टाइम से दूसरे टाइम पे क्या चेंज आ रही है, this is how you can see. So हमारे पास ये लाइन प्लॉट इस तरीके से बन जाता है, but you need to know कि टाइम सीरीज आपके पास एक्स पे आनी चाहिए। अगर मैं यहाँ पे एक्स के ऊपर मैं पी क्लास रख दूं, then what happens, let's see. समझ रहे हैं, आपके पास शेडेड एरिया एक किस्म का आ रहा है। सो, यहाँ पे फेयर की बजाय मैं यहाँ पे कर देता हूँ से for example, uh, embarked, you see, so different kind of shapes इसकी बन जाएंगे, बट नॉट रियली मीनिंगफुल। तो लाइन प्लॉट किसी एक स्पेसिफिक data के लिए यूज होता है, नॉट फॉर एवरीथिंग, राइट। अच्छा जी, लाइन प्लॉट के बाद हमारे पास है bar plot, which is favourite for, for many people. Simply आपने क्या करना है, वही चीज डी एफ एक्स पे आपने कोई चीज लिख दी, वाई पे न्यूमेरिक रख दिया, एक्स पे आपने कैटेगोरिकल, वाई पे न्यूमेरिक, एंड देन You can say कि कलर देना है कि नहीं देना और टाइप आपने बार कर दी, वही सारा कुछ है, लेकिन एक्स और वाई चेंज करके टाइप चेंज कर दें, then you will have this bar plot, very nice bar plot, look, ठीक है। और ये इंटरैक्टिव है, यहाँ से आप मेल का data भी देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ फीमेल का भी। That's the beauty of interactive plot, you don't need to code a lot, just click and uncheck and save these kind of plots. लेकिन अगर आप गौर करें ये बार्स जो हैं ये स्टैक्ड हैं, नॉट द मीन, सही है। सो वही स्ट्रेटजी आपने यूज करनी है, मीन मीडियन मॉड वगैरह लेके फिर आपने बार प्लॉट बनाना है। But anyhow this is how you can create a bar plot. और इसका एक और तरीका भी हो सकता है, आप यही काम फॉर एग्जाम्पल अगर हम हिस्टोग्राम पे करें, लेट्स सी हिस्ट, उसके लिए भी वही data सारा हमारे पास, यहाँ पे एज है, एज का हिस्टोग्राम बन गया, आपको पता है ये न्यूमेरिक data का बनता है, and here you have histogram. और मज़ा ये है कि वही कोड है सारा जो हमने सिंपल लिखा था, but now we have histogram which is interactive, and here you can see कि ये सत्रह इशारिया पाँच से बाईस इशारिया चार की बिन है और एक सौ अठारह लोग इसमें आ रहे हैं। That was missing yesterday. अब आप देख सकते हैं कहाँ पे सही डिक्लाइन आ रहा है। सो नाउ इंटरैक्टिव प्लॉट्स का मज़ा यह है कि आप इंटरप्रिटेशन आसानी के साथ कर सकते हैं। Then you have another plot जिसकी हम अभी जिक्र करके हटे हैं, बॉक्स प्लॉट, एंड ये बॉक्स प्लॉट भी सेम उसी तरीके से बनेगा। आप किसी भी क्लास को बता दें और उसकी बेस पे बॉक्स प्लॉट बन जाएगा। चलें आपको पहले सिंपल बॉक्स प्लॉट बना के दिखाता हूँ। कलर को हम रहने देते हैं और सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे वाई फेयर कर लेते हैं। Let's see, here we have box plot, लेकिन सिर्फ फेयर का है, ठीक है। अब आपको पता है कि सिर्फ वाई एक्सिस दिया हमने, एक्स एक्सिस कुछ नहीं दिया। जैसे ही आप एक्स एक्सिस रखेंगे वो ऑटोमेटिकली कैटेगरीज में डिवाइड होके ये बॉक्स प्लॉट बनेगा। देखिएगा आप मैजिक, यही है प्लॉट यहाँ पे, लेकिन एक्स एक्सिस हम यहाँ पे रख रहे हैं जो मैंने रिमूव किया था, which is P class, and here you go. आपने एक्स एक्सिस दिया, फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास का ऑटोमेटिकली बन गया। सही है, समझ रहे हैं। अब ये बॉक्स प्लॉट का जैसे आप इंटरेक्टिवली जाते हैं ना, आपके पास कितनी वैल्यूज आ रही हैं जरा गौर करें। Min, max, Q one, Q two, Q three. Median को क्यू टू भी बोलते हैं बाय द वे, फिफ्टी परसेंट है ना क्यू टू, क्वार्टाइल टू, तो इस वजह से क्यू टू बोला जाता है। And this is how you can see different kind of values, और आपको यहीं से पता चल जाएगा कि आपका इंटर क्वार्टाइल रेंज कैसे आपने निकालनी है। अब आपने देखा दो वेरिएबल्स हमने यूज किए, पहला हमने पी क्लास यूज किया एंड फेयर यूज किया। क्लास की बेस पे फेयर हमारे पास आ गया। What if I want to know now कि बच्चों ने कितना पे किया, बड़ों ने कितना किया और उनमें क्या-क्या फर्क है। बहुत आसान, आपने सिर्फ इसी के आगे कलर लिख के इक्वल टू लिखना है और यहाँ पे आपने टिल्डा साइन लगा के हु हु लिख देना है, ठीक है, like this, and here you go. समझ आ गई बात की? अब आपके पास हर एक बार प्लॉट डिफरेंट वे में आ रहा है, चाइल्ड का सेपरेट आ रहा है, मैन का सेपरेट आ रहा है एंड वुमेन का सेपरेट। आप इन पे चेक करें और ये सेपरेट भी हो जाएंगे। So you can also draw them next to each other, but this is how you can actually plot different kind of box plot, ठीक है। अब यही चीज़ अगर मैं हु की इसके यहाँ पे रखूँ, so then it make sense. क्यों? क्योंकि जब भी आप कोई चीज़ ड्रॉ कर रहे होते हैं इट्स बेटर कि आप उसकी एक सीक्वेंस के अंदर कोडिंग करें, ठीक है। टाइप एंड पे रखें, X Y and colour separate रखें, सही है। अब इसके बाद चलते हैं। अच्छा जी, मैंने एक चीज़ आपको यहाँ पे स्कैटर प्लॉट में और बतानी थी। अगर मैं स्कैटर प्लॉट बनाता हूँ तो यहाँ पे आप देखते हैं कि हमारे पास ये इस तरीके से आ रहा है स्कैटर प्लॉट, ठीक है। यहाँ पे एक और चीज़ होती है स्कैटर प्लॉट के अंदर, साइज की कमांड भी आप दे सकते हैं। मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ size, let's see if I can do that. यहाँ पे कॉमा लगाता हूँ, साइज इज इक्वल टू, यहाँ पे मैं कर देता हूँ शिफ्ट टिल्डा और फेयर, ये ले, समझ आई बात की। And now you will see जैसे जैसे किराया कोई ज़्यादा पे कर रहा है वो बबल का साइज बढ़ रहा है। So this is how you can also play with the data, right. तो ये हमारे पास स्कैटर प्लॉट के अंदर है। मैं कॉपी कर लेता हूँ इसे और इसे कंट्रोल सी करता हूँ जस्ट टू शो यू कि जो आपके पास पहली कमांड थी वो वहीं पे रहे और दूसरी कमांड मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ, ठीक है। ये साइज का बन जाएगा। देन बॉक्स प्लॉट के अलावा आपके पास अगला प्लॉट है हीट मैप या थ्री डी स्कैटर प्लॉट भी हो सकता है, but I would go with heat map first. आपको पहले टू डी बना के दिखा दूं and then it would be easier to make more. अब गौर करें, यहाँ पे मैंने पी क्लास दी है और वाई एम्बार्क्ड का बता दिया है एंड जी हमने फेयर दे दिया है। अब आप देखेंगे जी एक्सिस क्या शो कर रहे हैं। हियर यू गो, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ। नाउ यू कैन सी कि किराया जो है उसकी बेस पे हर एक चीज़ का, यानी कि कौन कहाँ से एम्बार्क्ड हुआ है उसकी बेस पे रेंट आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सबसे ज़्यादा किसने दिया। यानी कि जो लोग अमीर तरीन थे यहाँ पे, जिसका किराया अस्सी से भी ऊपर था, इस एज, इस चीज़ में आ रहा था अस्सी से ऊपर, सौ से ऊपर, वो बेसिकली इस क्वींसलैंड से चढ़े थे, क्यू वाले पॉइंट से चढ़े थे। एंड ऑफ कोर्स इसको हम चेंज भी कर सकते हैं, बजाय एम्बार्क्ड के एम्बार्क्ड अंडरस्कोर टाउन कर देते हैं और पी क्लास की बजाय क्लास करते हैं। Let's see, and now you can see exactly what I meant. Queenstown से फर्स्ट क्लास वाले लोग जो चढ़े थे उन्होंने किराया दिया था ज़्यादा, ठीक है, समझ रहे हैं। And this is how you can plot them in a heat map. अगर आप एज की बात करें, यहीं पे मैं एज लिख देता हूँ, कंट्रोल एंटर, देखिएगा अब आपको समझ आ जाएगी बूढ़े लोग कहाँ से चढ़े थे।
और किस क्लास में थे, यानी कि जिनकी एज ज़्यादा थी किस क्लास में है और कहाँ से वो चढ़े थे, ठीक है। This is how you can see. Z axis क्या है, एक्स एक्सिस है क्लास, एम्बार्क टाउन है Y axis, Z axis means colour जो आपकी तरफ आ रहे हैं, ठीक है। जब भी हीट मैप बनाना है यू शुड नो कि जी में न्यूमेरिक वैल्यूज देते हैं ताकि वो कलर्स जो आ रहे हैं, अगर आप जी में न्यूमेरिक नहीं देंगे तो वो आपके पास डिफरेंट किस्म का हीट मैप बनेगा। से फॉर एग्जांपल एज की बजाय मैं यहाँ पे मेल फीमेल का जी मैप बनाना चाहता हूँ, यू सी, ये चेक कीजिए, हीट मैप ही नहीं बन रहा because we don't have numeric value. चले मैं कहता हूँ पी क्लास कर दो यहाँ पे, again you have numeric value लेकिन वन टू थ्री है ना, फैक्टर है, तो इस वजह से कुछ नहीं आया। So numbers should have more than ten unique values usually. So इस वजह से यहाँ पे एज आएगा या फेयर आएगा, ठीक है जी। हीट मैप भी बन गया, आसान था ना, कोई मुश्किल तो नहीं है ना हीट मैप, ठीक है। अच्छा, अब हम पाई चार्ट बना लेते हैं। पाई चार्ट सेम वही काम है सारे का सारा, आपने data दे दिया, लेबल्स आपने दे दिए, टाइप पाई बता दी। देखिएगा परसेंट इन होल, टेबल वाली कमांड याद है जो हमने लगाई थी, मैंने आपको बोला था ये पाई चार्ट की तरह है, कोई मुश्किल तो नहीं है ना। data पकड़ा दो, कॉलम का नाम बता दो, दैट्स इट, पाई चार्ट बन गया। एंड पाई चार्ट को आप चेक भी कर सकते हैं, अनचेक भी कर सकते हैं, लाइक दिस, ठीक है। अब इसी को अगर मैं तीन वैल्यूज वाला क्लास का कॉलम देखूं, again it's very easy, percentage भी आ रही, बाकी चीजें भी आ रही, आप सेव भी कर सकते हैं। एंड इवन दो आपने सिर्फ टाइप बताई है, बाकी data तो वही है ना, मैं वैल्यूज फेयर की बेस पे देना अगर चाहता हूँ, लुक चेक करें, आपके पास फेयर भी आ रहा है, उनका काउंट, इनका टोटल फेयर का सम आ रहा है टूल टिप में। समझ आई बात की? अगर टूल टिप क्या है, ये जो चीज़ आपके सामने आ रही है, इसमें जो टेक्स्ट लिखा आ रहा है, so you can also modify that, but I would say कि आप सिंपल पाई चार्ट कुछ इस तरीके से बना सकते हैं, ठीक है। Then we have three D plots as well, लेकिन उससे पहले मैं एक बबल चार्ट आपको बना के दिखा दूं। Bubble, bubble chart, bubble, bubble तो सभी को पसंद होगी ना, बबल चार्ट, प्लॉट भी इसे बोल सकते हैं, बबल चार्ट भी कहते हैं। अच्छा, एक्स वाई पे वही चीज़ है लेकिन साइज का डिफरेंस आ गया यहाँ पे, और टाइप बबल हो जानी। वो जो मैंने स्कैटर में आपको काम करके दिखाया था ना साइज वाला, बबल में जब आप करेंगे you will see a huge difference like this. Sorry, and okay, age fare, let's see, मैं पहले यहाँ पे Is something wrong? Data, class, survive, size, frequency, type, scatter, mod markers. Scatter ही आना है यहाँ पे। Mod marker, size, fair. Let's see. Yes, यहीं पे है। And yes, here you can define the size as well. So ये bubble बन जाएंगे। They have changed this documentation. Before that you could use type of bubble here. So अभी ये scatter के साथ ही बनता है जो मैंने आपको ऊपर भी बना के दिखाया था। But the best thing is आप यहाँ पे इसको multiply कर दें। For example मैं इसको 2 के साथ multiply करता हूँ, then you will see the change in, in this size, something like this. ये जो आपके पास आ रहे हैं, ठीक है। So this is how you can make bubble chart. अब चलते हैं, एक और मेरा फेवरेट प्लॉट है वायलन प्लॉट। वायलन प्लॉट कैसे बनना है, सेम वही चीज़ है, आपने एक्स और वाई बताने हैं, कलर बताना है एंड वायलन की टाइप बतानी। जैसे बॉक्स प्लॉट है ना, बॉक्स प्लॉट को सेम उसी कोड को वायलन में चेंज कर देंगे तो ये वायलन प्लॉट बन जाएगा। ये लें, सेम बॉक्स प्लॉट वाली चीज़ है। वायलन का मतलब ये है कि जहां पे data ज़्यादा आ रहा है वो ऐसे साइडों को फैल जाना है, जहां पे data कम है वो सही तरीके से वहीं पे सेट हो जाना है, ठीक है। और इसको फेयर के बजाय आप एज पे भी बना सकते हैं। So you need on Y axis a numeric value, X axis पे आपको, अ, जो है वो दूसरी वैल्यू चाहिए। अगर आप कलर नहीं चाहते तो कलर को यहाँ से रिमूव करें and you have directly here your violin plot, and it will show you the same quartiles, mean, median, mode, Q1, Q2, Q3, लेकिन ये बॉक्स की तरह नहीं है, ये वायलन की तरह, ये एक्चुअली एडजस्ट करता है खुद को based on the data points, ठीक है। Last but not the least which is 3D scatter plot. और 3D scatter plot जो है वो बहुत आसान है, सेम वही चीज़ है plotly के साथ, एक्स वाई जी आपने बता देना है और कलर बता देना है एंड स्कैटर 3D बता के मार्कर बता देने हैं, and here you have the 3D plot. और जिनके सिस्टम थोड़े से, um, हैवी नहीं है उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा 3D छोटे data पे बनाइएगा, बड़े पे ना बनाइएगा। And this is how you can manipulate the data interaction, and you can actually see the data in 3D space. Now you can see कि x axis क्या है, y axis क्या है। For example यहाँ पे अगर देखें x axis age है, y fair है, so we can see ये है y, x axis, age and fair, ये देखें x y और z p class, ये आपकी तरफ आ रहा है z, ठीक है। So you can actually manipulate a lot. आप ऑर्बिटल रोटेशन भी कर सकते हैं समथिंग लाइक दिस, आप इसको पैन भी कर सकते हैं समथिंग लाइक दिस, और यहीं से आप z axis को भी रोटेट कर सकते हैं। And if you are done with this thing you can also actually यहाँ पे आके रीसेट टू द डिफॉल्ट। और आप गौर करें इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जैसे आप इसे रोटेट कर रहे हैं you can also zoom in with scrolling wheel, zoom in zoom out. और ये तब मज़ेदार होता है जब आप PCA प्लॉट बनाते हैं।
प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस जब करते हैं, ठीक है। तो ये है आपका थ्री डी प्लॉट। इसके अलावा आप यहाँ पे plotly की वेबसाइट पे जाके कोई भी प्लॉट उठा के उसके कोड को अडेप्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे इसके एनिमेटेड प्लॉट्स भी होते हैं। अगर हम देखें यहाँ पे थ्री डी चार्ट्स आ गए, ये चेक करें, ये एनिमेटेड प्लॉट्स आपके पास आ रहे हैं और ये कस्टम एनिमेशन भी आप कर सकते हैं। ये वाला पूरे का पूरा जो है आपके पास एक कोड पड़ा है and this is how you can see कि आपका जो, अ, डिफरेंट किस्म का data है उसको प्लॉट करके आप एनिमेट भी करवा सकते हैं। Let me go back something like this, ये कम्युलेटिव एनिमेशन। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि किस तरीके से आप एनिमेशन को बना के प्ले कर सकते हैं for your social media posts, जो बहुत ही एक अच्छी चीज़ होती है और बहुत ज़्यादा जो लोग हैं वो इसको सराहते भी हैं। You can save this as a GIF file and then you can upload it. Usually आप क्या कर सकते हैं कि pakistan फॉर एग्जांपल जीडीपी कितनी थी 1990 में और साल हर साल बढ़ रही है कि कम हो रही है, ठीक है। These kind of things just to attract more people. And अगर आप ये अपनी प्रेजेंटेशंस में यूज़ करें ना, एस्टॉनिशिंग इफेक्ट होता है स्टूडेंट्स पे और इवन दो जो आपकी ऑडियंस होती है। So it's totally up to you कैसे आपने यूज़ करना है। लेकिन plotly के 10 प्लॉट से भी ज़्यादा यहाँ पे आपके पास मैंने पहले आपको दिखा दिए। इसको मैं सेव करता हूँ कोड को, स्क्रीन को स्टॉप करते हैं and this is how you can use Plotly. Same वही ग्रामर ऑफ ग्राफिक्स है, data, एस्थेटिक्स एंड ज्योमेट्री। यहाँ पे ज्योमेट्री आ रही है टाइप में, जीजी प्लॉट में जियोम में थी, ठीक है। Data, aesthetic, geometry. Again geometry कैसे दिखाना है, data किसको दिखाना है, X axis, Y axis, colour, size, ये सारा कुछ aesthetics. This is how you make a plot. Clear है जी?